आज हम बनाएंगे एडिबल ग्लिटर जो घर पर असानी से बहुत ही कम खर्चे में बन जाता है हेलो दोस्तो मैं पुनम आपके अपने क्रेव किचन में स्वागत करती हूँ इसका यूज आप केक, कपकेक, पेस्ट्रिस की फ्रॉस्ट्रिंग और आइसिंग में कर सकते हो और बिल्कुल मार्केट जैसा ही ये बनता है तो चलिए देखते हैं इसे हम कैसे बनाते हैं इसे कमर्शेंदेश के ये बनाने के लिए हम इस सिर्फ और सिर्फ चाहिए sür kalau और फुट कलंः तो हम क्या करेंगे हमने यहां पर के लिया है वन टेबल स्पून कॉन यहां पर स्वाइनी कुछ कलंः लिए हैं, यह जो हैं, यह तीनो जल कलर्स हैं, तो हम जल कलर्स भी यूज कर सकते हैं, साट में जो लिक्विड कलर्स आते हैं, हम वो भी यूज कर सकते हैं, और पाउडर वाले भी यूज कर सकते हैं, तो मैं आपको तीनो तरह से बताऊंगी, कि हम इसे कैसे बनाते हैं, तो चलिए हम अपनी आज की रेसिपी को शुरू करते हैं सबसे बहले हम एक ले ले लेंगे एक अड़ाई या जिस बरतन में आप बनाना चाहते हो तो इसमें हम डाल देंगे वन टेबल स्पून यानी एक बड़ा चमच कॉन फ्लार का यह इसली एवेलेबल हो जाता है आप इसे क तो यहां आप देख सकते हो कॉन फ्लार जो है बहुत अच्छा से मिक्स हो गया इसमें कोई लंप नहीं है तो इसे अब हम गैस पर रखते हैं पकने के लिए तो चलिए यहां पर गैस को हम अन कर देते हैं और हम इसे लगातार चलाते हुए इसे पकाएंगे क्योंकि कॉन फ कि बाइब हो जाएगा तो अप देखते जाएए किस तरह से होता है तो देखिए आप यह धीरे धीरे ट्रांस्परेंट हो रहा है तो इससे हम् चलाते रहेंगे और पकाते के अगये और जब यह पकग जाएगा दो इसके जो साइड में इस तरह से पपड़्य आ जबनी हो चुकि है मैं इसे slow gas पर ही बना रही हूं तो friends आप देख सकते हो कड़ाई में यहां पर इस तरह से dry dry हमें दिख रहा है तो यह पपड़ी बननी शुरू हो गई है तो इसका मतलब हमारी जो यह जल है यह जो जिसके अधर्य शेमर्स बनाने वार वो चुकि हैं तो यहां पर हमारा जो यह पेस्ट है तयार हो गया है fier को मैं बन कर देती हूं तो अब मैं क्या करती हो さあ टूरी में डाल लेते हैं ror क्योंकि मैंने और नहीं सब्राइ積स नीदे। Σंसुदय कर रहे हूं मैं इसलिए यह थोड़ डवल कॉंटिटी में बना के रख सकते हो तो इक्वली हमने डिवाइड कर लिया है जेल को तो चलिए अब हम सभी में कलर एड़ कर लेते हैं तो सबसे पहले मैं रेड वाला कलर डालती हूं इसमें एक कटोरी में हम डालेंगे ब्लैक कलर तो यहां हमने एक ड्रॉप ब्लैक कलर का डाल दिया है साथी में अब हम इसमें दूसरे में डालते हैं येलो कलर ये हमने येलो कलर भी डाल दिया है अब हम एक में डाल देंगे ब्ल्यू कलर तो ये जो कलर है मेरा मेरे पास जो लिक्विड वाला blue color है वो है तो हम यही इसमें डाल देते हैं तो यह हम इसमें blue color मैंने डाल दिया इसे संक्रवेर अनने कि दिखो साथी में एक में हम ड्लाने वाले है — पाउडर कलर यह देखें फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा पाउडर कलर लिए है और मैं यह इस वालए में डाल देती हूँ और इसे हम गरम गरम में ही हमने इसे मिक्स करना को फंडा होने के बाद ज़रूरि नहीं है कि आप महिने यहाई मैंगे बिंग और यूणी हमने तो यह रह में यहाई यहaцевए येल्ली कलर ने और इसे भी पर कर लेते हैं और यह देखे यहां पर yellow color भी mix हो गया है तो जैसे के मैंने आपको बताया मैंने यहां पर बहुत थोड़े थोड़े बनाए है colors आप जब बनाओगे आपको अगर ज्यादा quantity में बनाना है तो आप quantity अपने जो one floor की quantity है उसे बढ़ाईए साथ में पानी की भी तो अब इसे हम क कर सकते हो या फिर इस तरह की sheets market में easily available हो जाती है इसे OHP sheets बोलते हैं और stationery shop में easily मिल जाती है तो आज हम इसके ओपर set करें यह अपने shimmers को तो चलिए देखते हैं इसे हम कैसे spread करते हैं तो यहां पर board में मैंने sheet रग दी है और मैं इसके ओपर spread कर लूँगी सबसे पहले red ब ठीक नहीं रखना है ताकि यह जल्दी से सूख जाए हम इसे जितना पतला लेयर करेंगे यह जल्दी से ड्राइ हो जाएगा तो red वाले को हमने फैला दिया है तो इसी के ओपर अपने yellow वाले को भी half portion पर yellow लगा देती हूँ च्योंकि यहां पर आज हमारे बहुत थोड़ी सी यह जल बनाई है मैंने तो अच्छे से spread कर लेते हैं तो यहां आप देख सकते हो हमने एक ही शीट पर दोनों को इस तरह से रगा के फैला दिया है और अब इसे हम सुखने के लिए रखेंगे फैन के नीचे यह अराम से सुख जाता है और इससे सुखने के लिए कम से कम 5-6 घंटे लगते हैं तो चलिए इसे रख देते हैं और दूसरी शीट पर अब हम बाकी के जेल लगाते हैं तो यहां पर मैं एक दूसरी शीट ले लेती हूं और इसके ओपर हम लगाएंगे ग्रीन जेल ग्रीन कलर को हमने फैला दिया अब हमारा ब्ल्यू जो है उसे भी हम इसी तरह से फैला देते हैं आजकल शिमर केक बहुत ज़्यादा चल रहे हैं ट्रेंड में हैं तो आप भी इसे बनाईए और अपने हर में बना के केक को डेकुरेट कीजिए या आप कभी कपकेक्स बनात तो दोस्तों आप देख सकते हो पांच से छे घंटे हो चुके हैं इसे और ये पूरी तरह से सुक चुका है इसे अराम से हम इस तरह से जो हमने शीट के ओपर लगाया है उसके ओपर से अराम से ये निकल जाता है तो बाकी पी जो सारे हैं हमारे हैं वो इसी तरह से सुक तो friends अब इन्हें हम पीस लेते हैं और इनका powder बना लेते हैं तो अलग-अलग से इन्हें हम पीसेंगे mixer jar में डालके तो सबसे पहले हम yellow वाले को डाल देते हैं mixer jar में और उसे पीस लेते हैं तो friends मैंने यहाँ पर extra और बनाया हुआ है तो हम यह सारी चीजे जो हैं एक साथ पीस लेते हैं थोड़ी quantity में यह पीसा नहीं जाता है friends तो आपने भी इसे थोड़ा ज़्यादा बनाना है ताकि आराम से mixer में पीसा जाए तो आराम से यह देखिए इस तरह से हाथों से ही चूरा हो रहा है तो यह सारा जो है इसे हम mixer में गुमा लेते हैं तो friends यहां हमने यलो वाला जो बनाया था glitter उसे हमने पीस लिया है और आप देख सकते हो इसमें शाइन अभी से दिख रही है तो इसे हम क्या करेंगे थोड़ा सा छान लेंगे तो छानने के लिए मैं यहां पर एक प्लेट ले लेती हूँ नीचे और मैं ऐसे चाय की छननी से छानने वाली हूँ तो हम क्या करते हैं यह सारा जो हमने पीसा है इसे निकाल लेते हैं इस तरह से और इसे हम पूरी तरह से छान लेते हैं बहुत ही shiny shiny बना है friends यह यह देखिए पूरा हमारा glitter जो है नीचे गिर के बहुत shine हो रहा है तो इसी तरह से हम इसे चान लेते हैं और जो बाकी बच गया है इसे फिर से हम घुमा के फिर से इसे भी चान लेंगे तो इस तरह से हमारा glitter जो है वो ready हो जाएगा तो अब हम दूसर कलर जो है उसे भी इसी तरह से piece के चान लेते हैं तो green वाले को भी हमने piece लिया है तो उसे भी हम निकाल लेते हैं और हम चाननी से उसे भी चान लेते हैं तो दीखी कितना कितना सुन्दर दिख रहा है यह color green वाला भी और सच में यह बहुत ज़्यादा ऐसे glittery लग रहा है च इसके चान लोगी दोस्तों यहाँ पर हमारे glitter जो हैं बिलकुल ready हो गया है और आपने देखा इन्हें हमने कितने easily बनाया और मैं तो आप से कहना चाहूंगी कि आप इसमें gel colors का use नहीं भी करोगे आप अगर liquid color का use करोगे या powder color का use करोगे किसी भी color का आप use करोगे तो यह glitter इसी तरह से बनेंगे जरूरी नहीं है मेंगे वाले gel colors हमने use करने तो मैं आपको यह past में से दिखाती हूं friends देखिए हमारे glitters कैसे एकदम से glitter हो रहे हैं है ना बहुत अच्छे आगे मैं आपके साथ gel colors की भी recipe शेयर करने वाली हूं जो homemade होगे organic होगे हम उसमें कोई ना chemical य देना साथ ही में bell button को जरूर दबाना ताकि मेरी अगली वीडियो की notification आप तक पहुंच सकेगी फिर जल्द ही मिलेंगे एक नई recipe के साथ